अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि Zeera mathi किस तरह भूनते हैं। तो चलिए इसे भूनना शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह कहते हुए। यहाँ पर मैंने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर डाल रही हूँ 150 ग्राम ज़ीरा और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर रखते हुए 10 से 12 मिनट के लिए हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, भूनने के बाद इसका कलर इस तरह से आ जाता है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ सिर्फ 25 ग्राम मेथी। मेथी को भी हम लो फ्लेम पर रखते हुए अच्छे से भून लेंगे। मेथी इस कंडीशन में आ जाए तो हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे मैं मिलाकर बताती हूँ आपको। 150 ग्राम ज़ीरा और सिर्फ 25 ग्राम मेथी हमने लिया है और इसे अच्छे से मिलाएंगे। ये देख सकते हैं कि आप, मैंने किस तरह से इसे भुना है। अभी उसी कढ़ाई में मैं सिर्फ फिर से 25 ग्राम राई ले रही हूँ और इसे भी हम बिल्कुल धीमी आंच पर रखते हुए इसे भून लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसका कलर किस तरह से चेंज हो गया है और इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई में मैंने लिया है फिर से 25 ग्राम चावल। इसे भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितनी अच्छी तरीके से चेंज हुआ है। बिल्कुल लो फ्लेम पर रखते हुए आपको भूनना है और इसे भी हम Zeera mathi के अंदर मिलाएंगे। और आप इसे देख सकते हैं कि इसकी क्वांटिटी कितनी होगी। यहाँ पर मैंने लिया है 25 ग्राम्स तुअर दाल। इसे भी हम लो फ्लेम पर रखते हुए अच्छे से भून लेंगे। और दाल हमारी अच्छे से भुन चुकी है और इसे भी हम Zeera mathi के अंदर शामिल करेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने का एक ही सबब है कि आपको मालूम हो जाए कि कितनी क्वांटिटी में डलते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है 25 ग्राम काली मिर्च। इसे भी हम बिल्कुल लो फ्लेम पर रखते हुए अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भुन जाए तो हम इसे भी Zeera mathi के अंदर शामिल करेंगे और इसे भी आपको मिक्स कर कर के बताती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने 10 से 12 काड़ी करेपाक के लिए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा ताज़ा करेपाक है, इसे मैं धूप में सुखा लूँगी। सुखाने के बाद हमारा करेपाक किस कंडीशन में आया है और इसे भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे ताकि इसकी खुशबू अच्छे से निकल कर आ जाए। और इसे भी हम शामिल करेंगे हमारे Zeera mathi में और बिल्कुल हल्के से इसे क्रश करूँगी ताकि इसे मैं Zeera mathi में अच्छे से मिलाऊँ। ये हमारी Zeera mathi अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो इसे आधा ग्राइंड कर कर रखें और आधा साबुत रखें। साबुत दाल और भरते के लिए या फिर खट्टी भाजी के लिए इस्तेमाल करें और जो भी ग्राइंड किया हुआ है उसे कढ़ी के लिए और खट्टे के लिए इस्तेमाल करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये informative video पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।